व्हाट्सअप गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Android development के बारे में और मैं आपको एंड टू एंड बताऊंगा कि आपको Android development क्यों करना चाहिए, किन किन लोगों के लिए, क्या क्या रिसोर्सेज चाहिए होगी और क्या क्या सिस्टम रिक्वायरमेंट चाहिए होगी। सो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो Android development पर बात करने से पहले हम थोड़ी चर्चा करेंगे एंड्रॉयड पर, because जो भी हम डेवलपमेंट करने वाले हैं वो एक एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया या फिर एक एंड्रॉयड फ़ोन होगा, ठीक है। तो एंड्रॉयड एक गूगल का ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो 80% ऑफ जो भी जितने भी स्मार्टफोन उनमें सब में 80% में एंड्रॉयड चल रहा है, ठीक है। एंड एंड्रॉयड इतना बड़ा OS बन चुका है कि बड़े बड़े स्टार्टअप्स जस्ट लाइक नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसे स्टार्टअप से लेके छोटे छोटे स्टार्टअप्स जो होते हैं वो भी ऐप्स बनवाते हैं एंड्रॉयड में। तो एंड्रॉयड की पावर क्या होगी। अब थोड़ा बात करते हैं कि Android development क्यों करते हैं हम लोग। बेसिकली हम जो Android development करते हैं उसका मतलब यही होता है कि जो भी आपका यूज़र हो उसको आप एक यूटिलिटी या फिर एक सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। अब वो सर्विस किसी भी तरह के से हो सकती है, जस्ट लाइक आप अपनी कोई भी हेयर स्टाइल की, मैं आपको हेयर स्टाइल का एग्जांपल देता हूँ। आप एक हेयर स्टाइल की दुकान बनाते हो और उसमें आप हेयर स्टाइल की सर्विस देते हो अपने यूज़र को, तो यूज़र वो सर्विस लेने के लिए आपकी ऐप इंस्टॉल करेगा। एक दूसरी चीज़ होती है कि आप अपना प्रोडक्ट बेच सकते हो, ठीक है। आप अमेज़न और फ्लिपकार्ट की तरह ई कॉमर्स वेबसाइट्स बना सकते हो एंड बहुत सारी चीज़ें ई स्टोर बना सकते हो अपना। बट मैं नहीं मानता कि यार ई स्टोर बनाने के लिए आपको एक अलग ऐप बना के उसमें खर्चा करना चाहिए। उससे अच्छा कि आप अमेज़ोन या फिर फ्लिपकार्ट से पार्टनरशिप कर लो तो आपका खर्चा बच जाएगा, ठीक है। बट ज़्यादातर लोग अपनी सर्विसेज के लिए ही ऐप बनवाते हैं एंड डाउनलोड करवाते हैं लोगों को, एंड जो उनकी कंपनी का नाम होता है या फिर कोई ब्रांड का नाम होता है उनके लिए वो ऐप्स बनवाते हैं, ठीक है। जस्ट लाइक अगर मैं खाता बुक का एग्जांपल दूँ, अब आप में से कई लोगों को खाता बुक के बारे में नहीं पता हो। खाता बुक एक दुकानदार जो गल्ले वाले होते हैं उनके लिए ऐप है जो खाता, जो उधारनामा होता है उसको लिखने के लिए काम में आता है, ठीक है। तो उसी तरीके से आप एक यूटिलिटी दे सकते हो यूज़र को। एंड इसमें क्या होता है पता है, आप एक यूज़र डिज़ाइन देते हो यानी कि यूज़र इंटरफेस देते हो जिसको हम UI बोलते हैं। एंड UI and UX ये दोनों चीज़ें अलग है एंड ये दोनों चीज़ें अगली वीडियो में आपको बताऊंगा क्या होती है, इन डिटेल में उस पर बात करेंगे। बट आप इतना समझ लीजिए कि आप जो कोई भी चीज़ें अपने मोबाइल की स्क्रीन पे दिखते हैं वो एक UI है, वो एक यूज़र इंटरफेस है, ठीक है। एंड Android development में हमें ये एक यूज़र इंटरफेस एंड then एक बैकएंड का कोड, इन दोनों के साथ ही प्ले करना होता है, ठीक है। अब जो हमारी UI है उसके अंदर हमें यूज़ करनी पड़ती XML। XML क्या होती है वो मैं आपको आगे बताता हूँ, जो जब हम देखेंगे कि एंड्रॉयड स्टूडियो क्या होता है उनके साथ साथ मैं बताऊँगा। बट मैं आपको रफली बता रहा हूँ कि जो डिज़ाइन टूल होता है हमारा वो होता है XML, and उसके अंदर हम सारी डिज़ाइनिंग करते हैं। तो यूज़र को अपने फ़ोन से ही एक अच्छे डिज़ाइन में एक यूटिलिटी या फिर एक सर्विस मिल रही है, तो वो क्यों नहीं अपने आपकी ऐप को डाउनलोड करेगा, क्यों नहीं ब्रांड पे वो ट्रस्ट करेगा, ठीक है। तो उससे आपका एक ट्रस्ट बनता है कि यार आप एक अच्छी ऐप बनवा रहे हो, उसमें अच्छा इंटरफेस डाल रहे हो, उसमें अच्छा बैकएंड डाल रहे हो, उसमें अच्छी चीज़ें डाल रहे हो, जस्ट लाइक आप कोई request pull out pull up कर रहे हो या फिर OTP direct verify करवा रहे हो। तो वो सारी चीज़ें अगर आप करोगे तो यूज़र का ट्रस्ट बढ़ेगा, ठीक है, आपकी ऐप पर, आपके ब्रांड पे। ये तो आपको लिख के रखना है, ठीक है, ये आपको लिख के रखना है। Then अब हम बात करें कि हम किन लोगों को ये Android development करना चाहिए। देखो गाइस, ऐसा कोई है नहीं कि यार आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो तो आपको Android development करना ही करना चाहिए, एंड अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर नहीं हो तो आपको Android development नहीं ही करना चाहिए। Android development खुद में ही एक फील्ड है, ठीक है, इसके अंदर भी बहुत सारे कैरियर्स है। अब मान लो आप एक डेवलपर हो, ठीक है, एंड मैं आपको एक क्लाइंट हूँ मैं, एंड मैं आपको एक प्रोजेक्ट देता हूँ जिसमें मुझे हाई क्वालिटी प्रीमियम UI चाहिए। तो क्या आप एक एज ए डेवलपर क्या डिज़ाइन करने बैठोगे? आप मुझे ऐसे ही बोलोगे कि यार मैं डेवलपर हूँ, मुझसे बैकएंड का काम होगा एंड जो भी सर्वर साइड की चीज़ होगी वो मैं हैंडल कर लूँगा, बट जो UI का काम है वो एक डिज़ाइनर को दे दो, ठीक है। तो वैसी फील्ड्स है इसके अंदर। आप एक लोगो मेकर बन सकते हो, ठीक है। लोगो मेकर के भी बहुत सारे पैसे होते हैं, बट वो भी मैं आपको डिज़ाइनर के अंदर ही आप फील्ड में आप गिन सकते हो उसे। Then आप एंड्रॉयड टेस्टर बन सकते हो, ठीक है, एंड्रॉयड ऐप टेस्टर भी बन सकते हो। आप मार्केटिंग कर सकते हो एंड्रॉयड ऐप्स की, उसके जो ब्रांड की मार्केटिंग होती है, then उसके लिए वीडियोस बना सकते हो, ब्रोशर बना सकते हो। देखा जाए तो एक ब्रांड जब अपनी ऐप बनवाता है तब वो सिर्फ ऐप नहीं बनवाता है, बहुत सारी चीज़ें बनवाता है। जस्ट लाइक उसने एक ऐप बनाई तब वो एक मार्केटिंग के लिए एक बंदा हायर करेगा, मार्केटिंग के लिए एक पूरा बंदा हायर करेगा, वो एक पूरी टीम बनाएगा, वो पूरी टीम क्या करेगी, जगह जगह पे मार्केटिंग करेगी, उसके बिल बोर्ड, उसके ब्रोशर एंड बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। एंड अब तो डिजिटली सब कुछ हो गया है, तो ये सारी चीज़ें अब ज़्यादा नहीं मिलती ग्राउंड लेवल पे, बट हाँ हमें ऑनलाइन सारी चीज़ें मिल जाती है कि ऑनलाइन पोस्ट बन रहे हैं, इंस्टाग्राम पेजेस हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें हमें मिलती है देखने को एंड हम अपनी डेली लाइफ में वो सारी चीज़ें देखते हैं। आपको भी ऐसा अंदाज़ा हो सकता है कि हाँ यार मैं तो ये रोज़ देखता हूँ, इस ऐप को न प्रमोट कर रहे हैं, वो ऐप बन रही है, तो आपको उस तरीके से पता चल सकता है कि हाँ यार Android development में एक पूरी फील्ड है, आप फील्ड समझ सकते हो उसको, ठीक है।
अब बात आती है सिस्टम रिक्वायरमेंट एंड रिसोर्सेज़ की। तो रिसोर्सेज़ के लिए मैं आपको बोलूँगा कि आपको कोई भी महंगा कोर्स या फिर कोई भी ऐसी चीज़ खरीदने की ज़रूरत नहीं है कि जिससे आप 3-4 लाख रुपए दे दो एंड आपको कोई आउटपुट ना मिले, ठीक है। मेरा मानना ये है कि पहले आप फ्री से स्टार्ट कीजिए, then अगर आपका इंटरेस्ट बढ़ता है एंड उससे कुछ प्रॉफिट कर पाते हो, ठीक है। प्रॉफिट बहुत तरीके से होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको अर्न ही करना है, बट आप जो सीखते हो बेसिक उससे आप कुछ प्रॉफिट कर लो, then आपको पता चले कि हाँ यार इससे तो मैं प्रॉफिट कर सकता हूँ, इसमें मेरी पूरी की पूरी इच्छा मेरी, इसमें मैं पूरा दिन कर सकता हूँ। तो उस तरीके का अगर आप में है कि यार नहीं मैं ये पूरे दिन कर सकता हूँ, then आप कोर्स वोर्स तरह जाएँ एंड सीखें उसको प्रोफेशनली। बट मैं रिकमेंड करूँगा यूट्यूब पे जाके सीखिए, एकदम बेस्ट प्रो, सारी चीज़ें आपको कोर कॉन्सेप्ट आपको मिलेंगे A to Z, ठीक है। एंड बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, मेंटर्स हैं, ठीक है। मुझे नाम देने की भी ज़रूरत नहीं है। कोड विथ हैरी है, फिर अपना कॉलेज है, ठीक है। एंड अगर आप यूएस क्रिएटर्स की बात करो तो यूएस क्रिएटर्स भी बहुत सारे हैं, ठीक है। बट हमारे कोई भाई ऐसा है कि जिनको हिंदी में सीखनी हो तो उनके लिए भी इंडियन क्रिएटर्स है, तो वो उनको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। एंड उनसे सीख सकते हैं बहुत कुछ एंड then implement कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं भी अपनी एक Android development की सीरीज़ लाऊंगा अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आया आप लोगों का तो, ठीक है। अब बात आती है सिस्टम रिक्वायरमेंट्स पे, एंड ये मैंने लास्ट में इसीलिए रखा है because यहाँ पे बहुत सारे लोगों का दिल टूटता है एंड मैं नहीं चाहता कि आपका दिल टूटे, ठीक है। देखो सिस्टम रिक्वायरमेंट्स मैं शॉर्ट में कहूँगा जितनी ज़्यादा होगी उतनी अच्छी होगी, ठीक है। जो है उससे स्टार्ट कीजिए। एंड अगर डिटेल में जानना है तो गूगल पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो उसकी कि क्या सिस्टम रिक्वायरमेंट है। मेरी मानो तो मैं कहूँगा कि यार 8 GB RAM या फिर 6-7 GB जो लोग जुगाड़ करके डलवाते हैं वो करवा लो। एंड अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो आप क्या एंड्रॉयड ऐप बनाओगे, ठीक है। आपको एक PC चाहिए होगा उसके लिए, तो PC is the must, कैसा भी PC हो चाहिए होगा। एंड बहुत जल्दी मैं आपको विंडोज़ 7, 8, 10, 11 सब में एंड्रॉयड स्टूडियो सेटअप करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलना। एंड्रॉयड स्टूडियो के बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे हम कि क्या होता है एंड डाउनलोड प्रोसीजर भी बताऊंगा, तो उस वीडियो को मिस बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। एंड उसमें मैं ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जिससे वो आपका कम हार्डवेयर रिसोर्सेज लेगा, सो उसको बिल्कुल मिस मत करना। तो गाइस आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक दोनों कर देना, एंड वो आप कर ही दोगे, ठीक है, आप कर ही दोगे आपको अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो, ठीक है। मैं ज़्यादा बोल के आपको परेशान नहीं करूँगा। एंड बस इतना ही I and मिलते हैं कहीं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।